दोस्तों नमस्कार भारती भोजन व्याउस्था में विविद प्रकार के भोजन हैं कई तरह के भोजन के कई सारे लाब होते हैं फिर कई मिस्रित भोजनों का जब हम एक भोजन को किसी दूसरे भोजन के साथ मिक्स करके काते हैं तो उसका विशेश प्रभाव पड़ता है, हमारी भोजन व्योस्ता ही ऐसी बनाएं गई है कि कुछ भोजन वात को बढ़ाते हैं, कफ को बढ़ाते हैं, तो पित को शान्द करते हैं, कुछ भोजन पित को बढ़ाते हैं, तो वहीं कफ और वात को शान्द करते हैं, और इसी आ मुख तोर पर हमारे भारती समाज पर उसका उपयोग किया जाता है, वहीं पर गुड अपनी विशेस्ताओं को लिये हुए, गुड के कई लाब हैं, शक्कर के आने से पहले हर भारती मानस पर गुड की व्योस्था थी, महमान का स्वागत गुड की डली के साथ की जाती थी, इसके क्या चमतकारी क लाब मिलते हैं, आज हम आपको हाँ बताएंगे, लेकिन वह जानने से पहले, हम दही के बारे में और गुड के बारे में, क्या फाइदे मन्द चीज़े हैं संशक्त में, क्योंकि आपको लगभग हर जानकारी होगी, क्योंकि आजकर के लोग, खासकर कोरोनकाल के बाद में हेल्थ को लेके अवेर हो चुके हैं, वे दही के भी फायदे जानते हैं, वे गुड के भी फायदे जानते हैं, लेकिन कुछ चीजें जो दही पर आप डाल कर खा रहे हैं, वह आपके दही को बेजान बना दे रही है, वह दही आपके लिए केवल एक भोजेपदार्द बन कर रहा गई है, उसके कोई विशेश लाब नहीं मिलते हैं, हाला कि इसके लिए हमने पहले एक वीडियो बनाया हुआ है, दही खाने का सही तरीका, आप उसे एक बार देख सकते हैं, लेकिन दही पर क्या डाल कर नहीं खाना है उसके अलावा, गुड डा भारती भोजन वेवस्था में अनन्य महत्व है, स्वाद के साथ यह पाचन आपकी संस्थान के लिए भी बहुत उत्तम है, यह स्वाद तो देता ही देता है, साथ में यह सहज भी है, पचने में बेहत सहज है, कई पौश्टिक तर तो इसके भीतर समाय हुए है, यह कैलसिय से भरपूर है, यह प्रोटीन से भरपूर है, दूद में जो चीजें नहीं है, वह भी दही में पाई जाती है, मेडिकल साइंस, दूद के बजाए दही खाने को प्रफर करता है, कि आपको दही का सेवन करना चाहिए, दूद, कई ऐसे लोग हैं जो नहीं पचा पाते हैं, ऐसे लोगों के लिए भी दही बिलकुल सुपाच्य हो जाता है, दूद, जहां पर सोडियम नहीं पाया जाता है, लेकिन दही में पाया जाने वाले बैक्टिरियों के कारण, इस पर आपको विटामिन C भी मिल जाता है, साथ में सोडियम की भी मातरा मिल जाती है, अर्थार जो कमी दूध में है वहाँ आपको दही में पूर्ण होती भी मिलती है इसलिए दही को परिपूर्ण आहार भी कहा गया है दूध को परिपूर्ण आहार नहीं कहा गया है लेकिन दही अपने आप में एक complete food है जब आप दही का आप सेवन करते हैं तो लगबग हर positive minerals, vitamins आपको म बिल जाते हैं यहाँ पाचन के लिए बहुत अच्छा होता है विशेशकर आतों के लिए क्योंकि इसमें कई good bacteria lactobacillus bacteria पाए जाती है जो आपके आतों के लिए बहुत ही अच्छा होता है एक probiotic का कारे करता है जिससे आपकी आते स्वस्थ बनती है उनकी कारे प्रणाली दर्चों की माने तो जिसकी जितनी ज़ादा आते स्वस्थ वह उतना स्वस्थ होता है यहां तक की अब मल्प्रत्यारोपन प्रारम्भ हो गया है अधार ऐक स्वस्थ व्यक्ति का मल लेकर व्यमार व्यक्ति है उसके आतों पर ports छान जाता है ताकि उसके शरीर को Showरी मिल झा प्रतिरोधक शमता बढ़ती है यह यौन उर्जय को बढ़ाने वाला यूवा शक्ति को बढ़ाने वाला बलवर्दक और वीर्य वर्दक होता है साथ में यह पचने में 13 सहज होता है यह वात-दोश नासक होता है साथ में यह मुत्र समंन्दित रोगों के लिए इन भी बेहत फाइदे मंद होता है, आपकी बालों के लिए बहुत ही उत्तम होता है, क्योंकि बालों के लिए जो जरूरी विटामिन E होते हैं, वह भी इसमें पाया जाता है, यहां आपके मानसिक स्वास्त के लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि जैसा मैंने बताया, जिसकी जितनी आत स्व dinero जाता है। कई भोजी पदार्थों के साथ मिलाकरी से कई मिश्ठान भी बनाये जाते हैं अपने आप में परिपूर्ण दही इसका सही ढंग से सेवन कैसे करना है वह भी हम आपको अंत्रें बनाएंगे उससे पहले हम जानते हैं कि गुड के आपको फाइदे क्या मिलते हैं जब शक्कर नहीं आया था तो भारत की जो प्राकृतिक मिठाई थी वह गुड ही थी महमान का स्वागत करना हो तो पानी के साथ में गुड की डली दी जाती थी भोजन करने के बाद में भोजन ऐसा लगता कि हमने ज़्यादा खा लिया है तो गुड का ही सेवन किया जाता था लेकिन शक्कर के आने के बाद यहा गुड धीरे धीरे कायब हो चुका था लेकिन अब लोग अवेर हो रहे हैं शकर के दुस प्रभावों को जान रहे हैं ए आधा चम्मत शकर किस प्रकार आपके मेटाबॉलिन को स्लो कर देता है आपकी पाचन चम्ता को ध्वस्त कर देता है इसके लिए लोग अवेर हो रहे हैं और धीरे धीरे यही गुड हमारे किचन में हमारे रहसोई घर में वापस सा रहा है और इस गुड का प्रयोग चाय के रूप में अन्य प्रकार से लोग कर रहे हैं तो यहां अपने आप में कई पॉस्टिकता लिए हुए है इसमें कैल्सियम, पोटेसियम, फॉस्पोरस, फॉलिक एसे तमाम पॉस्टिक चीजें हैं जो आपके सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, इसकी तासीर गर्म होती है, यह सर्दी जुकाम दूर रखता है, इससे रोग प्रतिरोधक्षमता अच्छी बनी रहती है, यह रक्त चाप नियंत्रित करने में आपकी मदद करता है, इसके प्रयोग से आपकी स्टेमना बढ़ती है क्योंकि यह उर्जा समलित किया गया है, और मधुर रस अपने आप में उर्जा देने वाला होता है, तो गुड का सेवन आपकी शार्रिक उर्जा को, आपकी मानसिक उर्जा को बेहत बढ़ाता है, हटी, हरदय, वह आपकी मस्तिस्क के लिए भी यह बहुत फाइदेमन्द है क्योंकि इसमें ऐस बेहत लाबदायक और अमरित समान है, अगर इसी गुड का प्रयोग आप बदाम के साथ में, मुफली के साथ में करते हैं, तो यह आपकी खून की कमी को बहुत तेजी से पूरी कर सकता है, यह आपकी पाचन संस्थान की जो एंजाइम्स होते हैं, जो आवस्यक रस होते हैं उसके स्त्रावन में मदद करता है, यह पाचन के लिए बेहत लाबदायक है, और इसका प्रयोग कबजी की समस्या है, उनके लिए भी बेहत लाबदायक है, यह पूरे पाचन संस्थान को दुरुस्त रखता है, ऐसा यह गुड फाइदे मंद है, महिलाओं के लिए अगर एक वीडियो भी बनाया जाए गुड के फाइदे या दही के फाइदे के लिए तो एक एक वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, लेकिन आज हम उस बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हम बात करने वाले हैं कि गुड और दही के एक साथ प्रयोग करने पे आपको क्या मिलते हैं, अब देखिए, दही का जो सबसे बड़ा फाइदा है, उसमें बैक्टीरिया होते हैं, जो बैक्टीरिया होते हैं, वो हमारी आतों में एक गुड बैक्टीरिया की तरह काम करता है, और अगर आते स्वस्त हैं, तो हम सच्मुच में स्वस्त हैं, हमारी मासिक ब्रिद्धी होने लगती है लेकिन जब आप शक्कर डालते हैं शक्कर को हम ऐसे तो समझते हैं कि मीठा है लेकिन शक्कर को मैंने कई बार कहा है कि वह विश्शमान ही है तो जब आप शक्कर डालते हैं और शक्कर पूरी तरह केमिकल से बना होता है और जब दही में शक्कर ड दालते हैं दही में नमक बैक्टिरिया को बहुत तेजी के साथ में धोस्त करने लगता है उन्हों मारने लगता है और यह नमक आपके दही में उपस्ति बैक्टिरिया में बहुत कम ही ला देता है लेकिन अगर वही अगर शक्कर और नमक की जगा गुड़ डाला जाए अब ग दही दही प्रोबाइटिक जो जिसमें गुड बैक्टिरिया की संख्या रहती है गुड डालने पर वह दुगनी तिगनु हो जाती है तो जब आप गुड डालते हैं तब उसमें जो गुड बैक्टिरिया की संख्या बहुत जादा बढ़ जाती है और जब आप उसका सेवन कर तो जो वह आतों में आपके पहुंसता है तो यह गुड बैक्टिरिया आपको एक उत्तम स्वास्ते देता है आपकी पाचन संस्तान को अच्छा बनाये रखता है अब दूसरा फायदा आपको गुड और दही एक साथ लेने का गुड की तासीर गर्म होती है वहीं दही की तास दही तासीर वाली चीजों से समस्या है सर्दी जुकाम में जल्दी चले जाते हैं उनकी लिए तो बहुत ही फायदय मन्दे क्योंकि उसमें गुड मिक्स है और गुड गर्म तासीर देता है घुड आपको रोप्रती रोधर च्षमता को अच्छा बनाये रखता है या वैसे थंडी रहती है ना ही गर्म तासीर वाली रहती है अगर इसका सेवन किया जाये तो वैसे तमाम लोग जो थंडी की समस्या कि समस्या से ग्रसी थे दढले से इसका प्रियोग कर सकते हैं कोई भी नुकसान नहीं होगा अब आपको दही गौड का एक फाइदा और है दही जो पित्त वर्धग होता है वहीं गुड़ जो होता है वहाँ पित्त को शांत करने वाला होता है हाला कि दही और गुड़ दोनों कफ में विर्धी करते हैं लेकिन ये दोनों ही चीजें आपके वात्य दोस को शांत करते हैं तो जब आप इसका मिक्स रूप से प्रेयोग करते हैं दही गुड को एक साथ खाते हैं तो आपके पित भी शान्त रहते हैं मतलब यह एक ऐसा तत्तो बन जाता है जिस प्रकार हम चर्ण प्रास की तारीफ करते हैं हम ऐसे कई चीजे हैं जो आपको त्रिफला चूर्ण है जो आपके त्रिदोष को शान्त करता है जो त्रिदोष को शान्त करता है उसी प्रकार यह गुड दही का प्रयोग आपके लिए त्रिदोष नासक हो जाता है क्योंकि यह आपके वात, पित और कफ को सम स्थिती में रखता है जिससे आप एक निरोग अवस्था में आते हैं तो दोस्तों आपको दही गुड खाने के यह तमाम फायदे मिल जाते हैं दही में कभी भी शक्कर और नमक डाल कर ना खाएं अगर आप दही खाना चाहते हैं या तो साधी खाईए या फिर गुड डाल कर खाईए ऐसा जब आप गुड डाल कर दही खाएंगे तो यह तमाम फायदे आपको मिलते चले जाएंगे तो आईरवेद के इन रहसियों का आप अपने जीवन में समा विष्ट करिए सक्कर जैसे विष्ट से दूर रहिए नमक का प्रयोग करिए लेकिन उचित भोजी पदार्थ के साथ में नमक का प्रयोग दही या दही से बनने वाली किसी भी चीजों में न करें वहाँ आपके सेहत के लिए नुकसान तो नहीं होगा लेकिन दही के जो फायदे मिलने चाहिए वह नहीं मिल पाएंगे अगर आप स्वास्त के लिए दही खाना चाहते हैं तो या तो साधी दही खाईए या उस पे गुड डाल कर खाईए अच्छा गुड कर स्यमाविस्ट करिए अच्छी जगा से उस गुड को खरी दिये और ये दही गुड आपके सेहत में वाकई में एक चमतकार ला सकता है आप कई तमाम ऐसी बिमारियों से दूर रह सकते हैं चुकि आपकी रोप्रतिरोधक शमता बढ़ जाएगी अता आप बिमार नहीं पड़ेंगे और दही के भी फायदे मिलेंगे गुड के भी फायदे मिलेंगे ठंडी तासीर वाले लोग भी खा सकते हैं गर्म तासीर वाले लोग भी खा सकते हैं तो यह दही गुड का प्रयोग करके अपनी सेहत को बनाते चलिए